सोमवार का पावन पवित्र मेरे महादेव को समर्पित है। इस दिन गुरुजी द्वारा बताए गए सर्वश्रेष्ठ उपाय आपके भाग्य की रेखाओं को प्रबल कर सकते हैं। वीडियो में दो उपाय ऐसे हैं जो आप अगर कर लेंगे ना, भले ही घर पर करें या महादेव के मंदिर में, आपको इसका परम सुख मिलेगा। कोई विशेष पूजा सामग्री की भी इसमें आवश्यकता नहीं है। बड़े सरलतम तरीके से अपने घर पर जो विराजमान वस्तु है उसी का आपको प्रयोग करना है, परंतु उपाय करने के लिए कुछ सावधानी, कुछ नियम होते हैं। कहीं ना कहीं नई जनरेशन होती है वह इसमें भूल चूक कर देती है, जिस कारण से उपाय जल्दी फलित नहीं होते और हम सोचते रह जाते हैं कि कहाँ पर गलती हो रही है। माताएं बहनें हालांकि हर चीज़ें जो है उन्हें पता होती है, परंतु जल्दीबाजी में घर के कार्यों में भी भूल चूक हो जाती है। तो वीडियो के अंत तक बने रहें और ध्यान से सुनिएगा कौन सा उपाय कब कैसे आपको करना है। सबसे पहले आपसे अनुरोध है, Shree Shivay नमस्तुभ्यम कमेंट्स में लिख दीजिएगा। कोई भी प्रश्न हो तब भी आप पूछ लीजिएगा, सभी सवालों को आप पूर्ण रूप से अपने उत्तर के स्वरूप में पाएंगे। तो ध्यान से सुनिएगा आपको पहला उपाय कैसे करना है। गुरुजी कहते हैं आप सभी शीतल आरती कीजिएगा। जब आपके पास जो है दुख दरिद्रता बहुत अधिक प्रकट होने लगे तो आपको महादेव के ग्यारह रुद्र का स्मरण कर लेना चाहिए और एक सुंदर शीतल आरती कर लेनी चाहिए। इसमें कोई पैसा समय तो ज़्यादा लगना ही नहीं है, परंतु इसके फल बहुत जल्दी मिलते हैं। इस उपाय को आप नियम के तहत करेंगे ना अपने घर पर या मंदिर में, तो आपको इसका परिणाम तत्काल मिलेगा। आपको अपने दाहिने हाथ की हथेली में यह उपाय सुबह से लेकर रात्रि तक कभी भी जब भी आपको समय मिले तभी किया जा सकता है। महादेव पर चार पहर जल का अभिषेक किया जाता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अपने दाहिने हाथ में आपको क्या करना है, सबसे पहले एक फूल रख लेना है। वह फूल कौन सा रखना है आपको, अगर आंख का फूल जो कि सफ़ेद रंग का होता है, आपने देखा होगा, वह आंख का फूल अगर मिल जाए तो वह रख लीजिए, नहीं तो आंख का फूल नहीं मिल जाता है तो आप कोई सा भी सफ़ेद फूल ले सकते हैं। तो आप सभी जो है कोई भी आंकड़ा जिसे कहा जाता है, अकौवा कहा जाता है अलग अलग क्षेत्रों में, स्क्रीन पर मैंने लगाया हुआ है, वही सफ़ेद फूल आपको लेना है। न मिल पाने की स्थिति में आप कोई सा भी सफ़ेद फूल ले सकते हैं। अच्छा परिपूर्ण अवस्था में हो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है, टूटा फूटा खंडित ना हो, ये भी आपको अपने ध्यान में रखते हुए कार्य करना है। उसके बाद आप सभी को हाथ में, अपने दाहिने हाथ में एक जल का लोटा लेना है। जल का लोटा मिट्टी के पात्र में हो या तांबे पीतल में, जैसा भी हो बहुत अच्छा है। स्टील अवॉइड कीजिएगा, ज़्यादा शुभ नहीं माना जाता। आ, किसी भी देवी देवता की पूजा में पीतल, मिट्टी और तांबे की वस्तु का प्रयोग होना शुभ माना जाता है। तो उपाय नियम तो छोटे छोटे से हैं, परंतु इनको प्रयोग में लिया जाए तो भाग्य की रेखाएं प्रबल करती हैं। अब आपकी इच्छा है इसके साथ आप पूजा की सामग्री में आंख, धतूरा, बेलपत्र के अलावा भस्म इत्यादि जो भी आपकी इच्छा है, दीपक इत्यादि आप लेकर जाइएगा, वह आपकी इच्छा पर आधारित है। परंतु जो गुरुजी द्वारा उपाय बताया है शीतल आरती को करने के लिए, वह बस इन दो चीज़ों की ही आवश्यकता होगी, उन्होंने स्पष्ट स्वरूप में कहा है। सोमवार का दिन है, जितना संभव हो सके लाल या पीले रंग के ही कपड़ों का चयन करें। तत्पश्चात आप महादेव के मंदिर में चले जाएं और आवश्यक रूप से प्रभु का चिंतन करते हुए पूर्व या उत्तर दिशा की ओर बैठ जाए। सबसे पहले गुरुजी कहते हैं ग्यारह बार ग्यारह रुद्र का स्मरण आपको करना है। कितना? ग्यारह रुद्र का स्मरण करते हुए जो आपने अपने दाहिने हाथ में एक फूल और जल का लोटा ले रखा है, नमः शिवाय, ओम Shree Shivay नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप करते हुए ग्यारह बार आपको शिवलिंग पर पूर्ण रूप से ऊपर से लेकर नीचे जैसे हम संपूर्ण आरती करते हैं ना, खाली शिवलिंग पर ही उतारना नहीं है, बल्कि पूरा जो है जो शिवलिंग है उस पर आपको 11 बार इस शिव जो जल का लोटा और एक आंकड़े का फूल है उसे उतार लेना है, अर्थात घुमा लेना है शीतल आरती के स्वरूप में। शीतल आरती करने के बाद आप सभी को जो है 11 रुद्र का भी स्मरण करना है, साथ के साथ मन ही मन अपनी मनोकामना भी बोलनी है कि हे महादेव, मैंने आज आपकी शीतल आरती अपनी इस मनोकामना के तहत की है, ऐसी प्रार्थना करते हुए उपाय कीजिएगा। उसके बाद जो मात्र एक सफ़ेद फूल है ना आपने लिया हुआ है, उसे आपको सबसे पहले माता अशोक सुंदरी के स्थान पर आपने शिवलिंग में देखा होगा मोटी सी लाइन लगी होती है, उस स्थान पर जो है माता अशोक सुंदरी विराजमान है, तो आंकड़े का फूल उस स्थान पर समर्पित करें। और जो जल का लोटा है आपने भर कर लिया हुआ है उसे आपको धीरे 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 ग्यारह रुद्र का स्मरण करते हुए Shree Shivay नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप करते हुए मनोकामना बोलते हुए शिवलिंग पर समर्पित कर देना है। तत्काल ही आपके दुख तकलीफ परेशानी छूटेगी और कष्ट संकट पीड़ा सदा सर्वदा के लिए खत्म हो जाएंगे। तो आप सभी को यह प्रथम उपाय एक बार इस दिव्य सोमवार को करके देखना है, भारी से भारी विपदा, रोग, संकट, कष्ट, पीड़ा का निदान हो ही जाएगा। बढ़ते हैं दूसरे सरल से उपाय की तरफ। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो कर दीजिए, और साथ के साथ इससे पहले भी एक वीडियो दिया हुआ है जो कि बहुत अच्छा है, सरल है, जो आप अपने घर पर भी कर सकते हैं। बढ़ते हैं दूसरे सरल से उपाय की तरफ। यह उपाय भी आपके पास जो भी मनोकामना है, कोई सी भी मनोकामना है, सभी के लिए किया जा सकता है। यह उपाय है हरिओम जल का उपाय। आप जानते होंगे सोमवार के दिन हरिओम जल अपने आप में अद्भुत उपाय के स्वरूप में कहा जाता है। कहा जाता है महाकाल की धरती उज्जैन में गुरुजी कहते हैं यह कार्य किया जाता है शिवलिंग पर इस तरह से जो है जल चढ़ाया जाता है। चाहे तो प्रथम वाला उपाय करें, चाहे तो यह दूसरा उपाय करें। मैं सरल उपाय आप सभी के लिए इसलिए लाती हूँ क्योंकि जल का लोटा तो हर घर में होता ही है, तो उसी से अगर आप उपाय कर लेते हैं तो आपके भाग्य तो खुलते ही है, साथ के साथ इसका सुख भी पूरा परिवार प्राप्त कर लेता है। तो वही जल का लोटा आपको लेना है और शिवलिंग पर जल धीरे धीरे कैसे समर्पित करना है ध्यान से सुनिए। आपको जल का लोटा सबसे पहले Shree Shivay नमस्तुभ्यम और अपनी मनोकामना कहते हुए आपको सुंदर भाव से एक दीपक भी ले जाना है। इस उपाय को करते हुए ध्यान से सुनिएगा, खाली जल का लोटा ले जाने से ही आपका काम नहीं होगा। तो घी का दीपक जिसमें गोलबत्ती लगी हो, आटे का भी ले सकते हैं, माटी का भी ले सकते हैं, इच्छा आपकी है। अब जल का लोटा कैसे समर्पित करना है, ध्यान रहे जल की धार टूटने न पाए। सबसे पहले आपको गणेश जी महाराज जो कि शिवलिंग में विराजमान है, स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे, इस स्थान से शुरू करते हुए गणेश जी महाराज से शुरू करते हुए माता अशोक सुंदरी तक जल की धार ले जाएं, माता अशोक सुंदरी से ले जाते हुए श्री कार्तिकेय जी भगवान पर आप जल की धार छोड़ें। अब यही जल की धार धीरे धीरे धीरे, देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा होगा आधा ओम बन चुका है। अब हमें पीछे का हिस्सा, पूंछ वाला हिस्सा ही बनाना है, तो हमने ओम का आगे का हिस्सा बना लिया। अब पूंछ से शुरू करते हुए हमें जो है अर्थात ओम को परिपूर्ण करना है। तो आपको ओम तो आधा बन चुका है, अब इसी धार को जो है जो शिवलिंग है उसमें गोल जो माता रानी का हस्त कमल होता है जिस पर शिवलिंग विराजमान है उस पर गोल स्वरूप में समर्पित करते हुए अपने मन ही मन ओम का उच्चारण करें। ऐसा मन में भाव करें कि मैं महाकाल की धरती पर जो है जल चढ़ा रही हूँ। धीरे धीरे यही जल की धार आपको धीरे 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 पूरे शिवलिंग के ऊपर उड़ेल देनी है। कहने का अर्थ है बहुत सरल उपाय है, कोई पैसा समय तो लगना नहीं है। नमः शिवाय ओम मंत्र का उच्चारण करते हुए गणेश जी से शुरू करते हुए माता अशोक सुंदरी तक लाते हुए यही जल की धार आप सभी को आवश्यक रूप से जो कार्तिकेय जी भगवान हैं उन तक लाते हुए धीरे धीरे यही जल की धार जो हस्त कमल है माता रानी पर उन पर समर्पित करते हुए शिवलिंग पर समर्पित कर देना है। इस तरह से आप सभी को आवश्यक रूप से यह ओम जल बिंदु वाला या हरिओम जल वाला उपाय इस दिव्य पावन पवित्र विशेष तिथि पर करना है। भाग्य बदलेगा इस बात की गारंटी है, कष्ट दुख दरिद्रता का भी निदान होगा इस बात की भी गारंटी है। तो करके देखिएगा। जल का लोटा तो आप सोमवार के दिन चढ़ाते ही होंगे, चाहे तो प्रथम वाला उपाय करें, चाहे तो यह दूसरा उपाय करें, इच्छा आपकी है, परंतु इसका सुखद परिणाम मिलेगा इस बात की गारंटी है। प्रभु का स्मरण करें, प्रार्थना करें, जब भी उपाय करें तत्काल उठकर घर ना आ जाएं, वहाँ बैठें महादेव की ओर अपनी झोली पसार की पसार कर जो है थोड़ी देर वहाँ पर बैठे, मनौती बोलें, संकट कष्ट पीड़ा बोलें, निरंतर प्रभु का स्मरण करें, ध्यान कहीं और न जाने पाए इस बात का ध्यान रखें। दीपक जरूर से प्रज्वलित कीजिएगा, तभी काम बनेगा। इस तरह जानकारी थी। हर हर महादेव।